नमस्कार दोस्तों, PcMobiTech के एक और नई वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है और आज फिर हम आपके लिए लेकर आए हैं इंटरेस्टिंग गेमिंग न्यूज़। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप इस चैनल पर नए हो तो प्लीज चैनल को Subscribe कर लीजिए, जिससे भविष्य में आने वाली सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको समय से मिल जाए। तो फिर बिना देरी किए आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, आज की पहली न्यूज है, डेल ने अपना नया gaming laptop G seven fifteen seven five double zero launch कर दिया है। इसके दो वेरिएंट लॉन्च किए हैं। इनके प्राइस क्रमशः एक लाख इकसठ हजार नौ सौ नब्बे और दो लाख सात हजार नौ सौ नब्बे रखे गए हैं। इसमें आपको 15 इंच का फुल एच डी डिस्प्ले जो कि 4K resolution को सपोर्ट करता है। अच्छी परफॉर्मेंस के लिए इसमें latest tenth generation Intel core i seven and i nine C P U, NVIDIA GeForce RTX twenty sixty six G B और twenty seventy eight G B graphic card, sixteen G B RAM और one T B S S D दी गई है। अधिक जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक को चेक कर सकते हैं। अगली न्यूज है एक्सबॉक्स से रिलेटेड। आने वाले समय में एक्सबॉक्स ऐप में अपडेट आने वाला है, जिससे अगर आप एक्सबॉक्स यूजर हैं तो iPhone और iPad से एक्सबॉक्स ऐप का यूज करके अपने गेम्स को कंट्रोल कर पाएंगे। Microsoft नए एक्सबॉक्स ऐप वर्जन पर वर्क कर रहा है, जिसमें आप अपने iPhone और iPad के साथ एक्सबॉक्स पर चलने वाली स्ट्रीमिंग फंक्शनैलिटी का यूज करके रिमोटली गेम्स खेल पाएंगे। ये फीचर अभी के लिए iOS test flight users के लिए लॉन्च कर दिया गया है। अगली न्यूज़ है, Microsoft ने Bethesda को करीब 7.5 बिलियन डॉलर्स में परचेज कर लिया है। अगर आप नहीं जानते हैं कि Bethesda क्या है तो मैं आपको बता दूं, Bethesda एक वीडियो गेम्स बनाने वाली बड़ी कंपनी है जिसने the Elder Scrolls, Fallout, Dishonored जैसे गेम्स बनाए हैं। पहले ये कंपनी गेम्स लगभग सभी प्लेटफॉर्म्स के लिए बनाती थी, लेकिन अब Microsoft ने इसे खरीद लिया है तो फ्यूचर में बनने वाले ज्यादातर गेम्स मुख्य रूप से एक्सबॉक्स और पीसी के लिए ही लॉन्च होंगे और आपको ना चाहकर भी एक्सबॉक्स खरीदना पड़ सकता है। अगली न्यूज़ है RTX 3080 graphic card से रिलेटेड। अगर आप RTX 3080 खरीदने की सोच रहे हैं तो थोड़ा सोच समझ कर ही लीजिएगा, क्योंकि अभी रिपोर्ट्स निकल के सामने आ रही हैं कि RTX 3080 graphic card में गेमिंग करते समय Stability नहीं मिल रही है। कई कंपनीज के कार्ड्स में ओवरक्लॉकिंग करते समय गेम्स क्रैश हो जा रहे हैं। जब EVGA ने इसकी जांच की तो पाया कि ये प्रॉब्लम सॉफ्टवेयर बेस्ड ना होकर हार्डवेयर बेस्ड है। RTX 3080 को बनाने में जिन Capacitors का यूज हो रहा है वो टेस्टिंग में फेल हो रहे हैं, जिससे ग्राफिक कार्ड में Stability की समस्या आ रही है। इसलिए अगर आप RTX 3080 खरीदने की सोच रहे हैं तो किसी अच्छी कंपनी का ही लें, अन्यथा थोड़ा वेट करना उचित रहेगा।
तो आज के लिए इतना ही दोस्तों। आपको आज की न्यूज़ कैसी लगी कमेंट करके बताइएगा एंड वीडियो को Like और चैनल को Subscribe करना ना भूलें। इसी के साथ मिलते हैं अगली नई वीडियो में। धन्यवाद।